हेलो फ्रेंड्स, पूनम किचन में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाएँगे आलू की चटपटी चाट। ये हमने बॉयल आलू लिए हैं, इनको हमने बॉयल करके ठंडा कर लिया है और छील दिया है। इनके सारे हमने छिलके निकाल दिए हैं, अच्छे से साफ़ कर दिए हैं। अब क्या करना है, इनको हम कट करेंगे। जब हम स्कूल में पढ़ते थे फ्रेंड्स, तब इस तरह के चाट एक हमारे स्कूल के बाहर एक दादी माँ आया करती थी, वो बनाती थी। तो ये स्वाद आज दिन तक हमारी ज़ुबान पे है, तो इसीलिए आज हमने ये चाट उनकी याद में बनाई है। ये बहुत ही टेस्टी बनती है फ्रेंड्स। तो इन आलूओं को हमने इस तरह गोल गोल कट कर लिया है। सभी आलूओं को कट कर लेते हैं। और ये घर में रखे कुछ मसालों से ही तैयार हो जाती है, इसमें ज़्यादा झंझट नहीं करना पड़ता है और ये टेस्टी बहुत होती है। देखिए फ्रेंड्स, इस तरह हमें कट करने हैं आलू। इनकी मोटाई हमें कुछ इस प्रकार रखनी है, ज़्यादा पतले कट नहीं करने हैं, नहीं तो चाट बनाते इस टाइम ये टूट जाएँगे। तो अब हम क्या करेंगे, अब हम एक पैन लेंगे, इसमें हम कुछ मसाले डालेंगे। इसके लिए लिए हमने चार लाल साबुत मिर्च, दो चम्मच साबुत धनिया और दो चम्मच साबुत जीरा। इनको हम रोस्ट कर लेंगे। धीमी आंच पे इनको रोस्ट करना है। जैसे ही ये रोस्ट हो जाएँगे, ठंडा करके इनको, इनका एक हम फाइन पाउडर बना लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स, ये रोस्ट हो चुके हैं, जलाने बिल्कुल नहीं है। अब क्या करेंगे, जो हमने आलू कट किए थे वो एक बाउल लेंगे, उसमें हम आलूओं को डाल देते हैं और इसमें हम ये जो हमने मसाला पीस के रखा है, जो बनाया है, उसको हम दो तीन चम्मच भर के इसमें मिक्स कर देंगे। क्वांटिटी आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। आलू अगर आपके ज़्यादा हों तो आप मसाला ज़्यादा डालें, कम हो तो कम डालें। अब हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच काला नमक। काला नमक का स्वाद बहुत अच्छा आता है। आधा चम्मच सफ़ेद नमक। अब हम इसमें डालेंगे, हमने इमली को गर्म पानी में भिगो दिया था, उसकी हम पीस के उसको पेस्ट बना लिया। और इसमें हम डालेंगे हरी चटनी, जो हरे धनिया की चटनी हमने बनाई थी, हरी मिर्च और हरे धनिया नमक डाल के दो चम्मच हरी चटनी डाल दी है। और इसमें हमने डाल दिया है जो इमली का पानी बनाया था वो। और अब इन सब चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अगर हमें लगे फ्रेंड्स मसाला कम है तो थोड़ा सा मसाला और डाल देंगे इसमें। और सभी आलूओं को खोलते हुए आलू चिपक जाते हैं एक दूसरे में।
तो उनको खोलते हुए और सारा ये जो इमली का पानी है, कम से कम चार से पाँच चम्मच हमने तीन आलूओं में डाला है। तो इस तरह मिक्स कर लेंगे, इनको एकदम लपटमा कर देते हैं मसाले से। सभी आलूओं में मसाला अच्छे से चिपक जाना चाहिए, तभी इनमें फ्लेवर आएगा। ये बहुत ही मज़ेदार चाट बनती है फ्रेंड्स, फटाफट बनकर तैयार हो जाती है। आपने कोई सब्ज़ी बनाने के लिए आलू बॉईल किए हैं, आपका मन कर रहा है कुछ चटपटा खाने के लिए, तो आप इसको फटाफट बनाकर खा सकते हैं। हमें कुछ भी चीज़ बाहर से लाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और ये बहुत ही जल्दी बन जाती है और इसका जो टेस्ट है वो बहुत ही अमेजिंग होता है फ्रेंड्स। आप एक बार इसको ज़रूर बनाएं, बनाकर देखें तो आप इसे बार बार बनाएंगे और जिसको भी आप खिलाएंगे सभी आपकी तारीफ़ करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, इनको हमने मिक्स कर लिया है अच्छे से सभी में। अब इनको हम एक दोने में सर्व करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, इनको हमने एक दोने में सर्व कर दिया है और इसके ऊपर से डाल देते हैं थोड़ा सा हरा धनिया और एक पिक लगा देते हैं। ये, ये हमारी मज़ेदार चटपटे आलू की चाट बनकर तैयार है। इसी तरह हम बाकी आलूओं को दूसरे दोने में सर्व कर लेते हैं। इतनी मज़ेदार ये चाट बनती है फ्रेंड्स, आप इसे एक बार ज़रूर बनाएं। देखिए फ्रेंड्स, ये हमने दोनों में सर्व कर लिए। अगर हमारी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और प्लीज़ प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। वीडियो एंड तक देखने के लिए thanks. Radhe Radhe.